कर मेरेट के लोगों ने चार साल पहले आवास विकास परिशत से आश्याना खरीदा था निर्मारपुरा होने के चार साल बाद आवास विकास ने आवंटन लेटर भेजा तो फ्लैट के कीमते साढ़े चार लाख रुपए तक बढ़ा दी और अब अधिकारी कहे रहे हैं कि ब पाँच साल में दिया घर अब वसूल रहा गुंडा टैक्स पाँच साल पहले तक मेरेट के जागरती विहार एक्स्टेंशन की लॉंचिंग के वक्त तमाम बेघरों ने सफता आश्याना बेचने वाले आवास विकास परिशत से घर की उम्मीद लगाई थी योजना लॉंच हुई और आवास विकास ने 19 लाक रुपए में टू बीच के फ्लैट देने का ख्वाब दिखाया वादे के मताबिक आवास विकास को बुकिंग के 36 महीनों में आवंटी को फ्लैट देना था लेकिन भ्रश्ट अफसरों और नाकारा इंजिनिरों ने इस निर्मान को पूरा करने में साले चार साल लगा दिये वक्त जादा लगा और आवास विकास का पैसा भी तैय बजट से जादा इन्वेस्ट हो गया मगर आवास विकास अब इस भरपाई का बोज आवंटियों की जेब पर डाल रहा है अब देखेंगे कि ये सारी सडक जो है वो उखड़ी पड़ी है फिलेट के बिलकुल बाहर का ये पूरा नजारा है और दूसरी तरफ ये गंदगी का आलम आप देखिए इसके अलावा जो डख है इसको खुला चोड़ दिया गया है जिसकी बज़े से तमाम जीव जन्तु यहां पर गुज जाते हैं जो सीलन है फ्लेट्स में सीलन भी आ रही है अब देखेगा ये सीलन है ये ग्राउंड फ्लोर का फ्लेट है और सेम इस तिती जो चोथे फ्लोर है वहां पर भी है आवास विकास ने इस इलाके में सैख़डों करोलों रुपए की लागत से कुल 2306 फ्लैटों का निर्माल किया जिस वक्त अफसरों ने ये प्रोजेक्ट बनाया मेरट में फ्लैट कल्चर दूर दूर तक नहीं था नतीजा ये रहा कि बीते कई सालों में आवास विकास महज 1045 फ्लैट ही बेच पाया बाकी बचे 1261 फ्लैट दीमक और सीलन के चलते नहीं बेख पाये और सफेद हांथी बनकर खड़े हैं आवास विकास अब अपनी नाकामी का ठीकरा आवंटियों के सिर फोड़ रहा है अलग-अलग कैटेगरी के लिए अलग-अलग रकम देनी होगी जो तैराशी से ज्यादा है आवास विकास ने बढ़ी कीमतों के आवंटन का लेटर आवंटियों को भेजा है और कहा है कि जिसको भी इस वसूली से इंकार हो वो बिना ब्याज की अपनी जमा की गई अब तक की रकम लेकर आवंटन छोड़ सकता है कौन रच्छा कर रहा है जबके जमीनी तोर पर उसके हितों का सोसर हो रहा है कैमरा सायोगी सानु के साथ में नरेंदर भारा समाचार मेरट